कांग्रेस की करारी हार के बाद कांग्रेस मंथन की मुद्रा में है। छत्तीसगढ़ की हार को लेकर जहां पार्टी इस वक्त मंथन कर रही है, वहीं हार के लिए एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराने का क्रम भी जारी है। इसी कड़ी में पूर्व विधायक बृहस्पति सिंह का एक बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कांग्रेस की हार के लिए प्रदेश प्रभारी कुमारी सैलजा और उप मुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव को जिम्मेदार ठहरा दिया है। टिकट कटने के बाद से लगातार पार्टी नेताओं को निशाने में रखने वाले बृहस्पति सिंह से टीएस सिंहदेव को पार्टी से बाहर निकालने की मांग की है। वहीं प्रदेश में प्रभारी कुमारी सैलजा को प्रभारी पद से हटाने की भी मांग है। बृहस्पति सिंह के मुताबिक टीएस सिंहदेव और कुमारी सैलजा हार के लिए जिम्मेदार हैं। पार्टी नेताओं के बारे में ऐसी बेबाक टिप्पणी करने वाले बृहस्पति सिंह से खास बातचीत की हमारे न्यूज एडिटर मोहन तिवारी ने।
छत्तीसगढ़ में चुनाव संपन्न हो चुके हैं और चुनाव संपन्न होने के बाद लगातार प्रतिक्रियाएं और हार के कारण बताए जा रहे हैं। ऐसे में बृहस्पति सिंह जिनकी टिकट कटी थी वो क्या सोचते हैं, उनका क्या कहना है, जानने के लिए हम बृहस्पति सिंह के पास पहुंचे हुए हैं। बृहस्पति जी, हार को लेकर अलग अलग मंथन चल रहा है, आपका क्या आकलन है, क्यों हार हारे और इसकी वजह आप क्या समझते हैं?
देखिए, छत्तीसगढ़ की जनता बहुत समझदार है। छत्तीसगढ़ की जनता का फैसला सिरोधार्य है। इस हार की जवाबदारी मैं तो मानता हूं जितना ज्यादा छत्तीसगढ़ के कांग्रेस के लीडरान और यहाँ के प्रभारी की है, उससे ज्यादा और कोई कारण नहीं।
और कोई कारण नहीं। ये इसलिए भी कह रहे हैं कि आपकी टिकट कट गई, इस वजह से तो आप ऐसा नहीं कह रहे हैं।
टिकट तो साहब अभी चुनाव के समय हुआ, एक साल पहले तो टिकट नहीं कटा था। एक साल पहले आप छत्तीसगढ़ में इस्तीफा देते हैं हमारे राज्य के मंत्री, कैबिनेट मंत्री, और ये आरोप लगाते हैं कि सात लाख आवास का, प्रधानमंत्री आवास का या छत्तीसगढ़ की सरकार ने पैसा नहीं दिया, इसलिए मैंने इस्तीफा दिया। ये खुलेआम कांग्रेस को चुनौती देना और भाजपा को प्रोजेक्ट करने का काम किया। ऐसे नेताओं के खिलाफ उसी समय तत्काल कांग्रेस को कार्रवाई कर देना चाहिए था, लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। दूसरी बात आपको बता दूं कि जब पूरे प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ और सारे नेताओं ने कहा कि, कि छत्तीसगढ़ की जनता से जो हमने वादा किया था हमने पूरा कर दिया, लेकिन आ, एक मिनिस्टर ने ये हमारे कहते हैं, डिप्टी सीएम ने, कि हम बार छत्तीस में से बारह वादा ही पूरा किए हैं। ऐसा कह के राहुल गांधी, खड़गे जी, सोनिया जी को खुलेआम चुनौती दे डाला। इसके बाद भी कांग्रेस ने कोई कार्रवाई नहीं किया। और तीसरी बात, कांग्रेस के सारे नेताओं ने कहा पचहत्तर पार सीट जीतेंगे, तो हमारे डिप्टी सीएम कहते हैं कि सिर्फ बावन तिरपन सीट जीतेंगे। और सारे नेताओं ने कहा कि हम कांग्रेस के सारे विधायकों को टिकट देंगे जो जीताऊ हैं। और टीएस सिंह देव साहब भोपाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोलते हैं चार दिन बाद कि आधे से अधिक विधायकों के टिकट कट जाएंगे। तब से सारे विधायकों ने क्षेत्र छोड़ दिया।
और नतीजा ये हुआ कि नेताओं के पीछे घूमना शुरू कर दिया दिल्ली से लेकर रायपुर तक, और क्षेत्र पूरी खाली रही और भाजपा को चप्पा चप्पा में खुलेआम पैसा बांटने से लेकर भाजपा कांग्रेस के खिलाफ में माहौल फायदा करने में कामयाब हुआ। इसके कारण कांग्रेस को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। कमान को तत्काल ऐसे कांग्रेस को क्षति करने वाले बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए। और मैं संडे को, अभी रविवार को दिल्ली जा रहा हूं, बड़े नेताओं से मिलकर खड़गे जी सहित सारे नेताओं को इस बात को बताऊंगा भी और अवगत भी कराऊंगा कि छत्तीसगढ़ के हार के कारण क्या है, और ऐसे फोटो शूट करने वाले प्रभारी को और ऐसे कांग्रेस को धोखा देने वाले नेताओं को तत्काल बाहर करें।
बताते हैं कि कांग्रेस की हार के दो प्रमुख दोषी हैं, एक तो कुमारी शैलजा जो कि प्रभारी हैं और दूसरे टीएस सिंहदेव। इन दोनों को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए। अब टी अब बृहस्पति सिंह के इस मांग का कितना संज्ञान लिया जाता है, पार्टी क्या एक्शन करती है, ये देखना दिलचस्प होगा। कैमरामैन गणेश्वर के साथ मोहन तिवारी, TV24 raipur.